बॉलिवुड की हर खबर के लिए प्रेस कीजे बेल आइकन और जुड़े रहे ये वाट्सअप बॉलिवुड के साथ हेलो एवरिवन वेलकम टू वाट्सअप बॉलिवुड बिग बॉस सीजन 14 में कई टीवी आक्टर्स हैं और ये शो ड्रामे से भरा हुआ है लेकिन हम सब उस समय काफी शौक में थे जब जैस्मीन भसीन को इस शो से बाहर का रास्ता दिखाया गया दिल से दिल तक की आक्टरिस अब इस शो से बाहर हो गई है इन सब की शुरुवात तब हुई जब एली गोनी, जैस्मीन भसीन, अभिनव शुकला और रुबीना दिलैक घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेटिट थे सलमान खान ने दोनों कपल्स को गार्डन एरिया में इकठा होने के लिए कहा दोनों कपल्स शाहते हैं कि उनके पार्टनर्स को एलिमिनेट ना किया जाए सलमान खान ने चारों कंटेस्टन्स के साथ फ्रीज और रिलीज का गेम खेला इसमें वो जिसका नाम लेंगे वो बिग बॉस के घर से बाहर आने वाले रास्ते में बने बॉक्स में आगे बढ़ता रहेगा आखे में ये अभिनव शुकला और जैस्मीन भसीन के बीच में गेम था इन में से कौन शो से बाहर आने वाले बॉक्स में आएगा और इविक्ट हो जाएगा जब सल्मान ने जैस्मीन को बाहर चलने के लिए कहा तो वो खुद भी आसु बहाने लगे यहां तक कि सल्मान ने जैस्मीन भसीन को इविक्ट करने के लिए उनसे माफी मांगी एविक्षन का रजल्ट सुनने के बाद एली गोनी बिखर गए वो फूट फूट कर रोने लगे जैस्मीन के निकलने की आहट से एली को घबराहट का दौरा पड़ा जैस्मीन ने भी रोते रोते अली से कहा कि वो उनके लिए ट्रॉफी जीते दरसा जैस्मीन के एविक्षन ने सभी को शौक कर दिया घरवालों को इस एविक्षन पर विश्वास नहीं हो रहा था हाला के शो के फैंस इस बारे में दो अलग-अलग हिस्सों में बट गए हैं कुछ लोग अली को ऐसे देखकर सैट थे तो किसी ने इसे फेक बताया है कुछ ने तो सल्मान खान को इस एविक्षन पर रोने के लिए सुना दिया आईए आपको दिखाती हूँ और्डियंस का रियाक्शन एक यूजर ने लिखा मुझे लगता है सल्लू ये देखके रोया कि कैसे जैस्मीन के इविक्षन पर एली हेलपलेटली रो पड़ा मुझे नहीं लगा था मैं ये कहूंगा लेकिन स्टे स्ट्रॉंग एली ब्रो कुछ लोगों को लगा कि एली फेक कर रहा है उन्होंने लिखा ओमजी एली गोनी सीरिसली ये सिर्फ एक शो है वो सिर्फ शो से आउट होई है आप ऐसे बहेव क्यों कर रहे हो हे भगवान सल्मान को भी रुला दिया उफ मैं एक और यूजर ने लिखा वाट्स दाट ड्रामा एड जैस्मीन भसिन्स इविक्षन जैस्मीन जुपिटर पर जा रही थी क्या अनदर वान रोट अली ओडिशन दे रहा है क्या वेल सल्मान खान को भी लोगों ने बैश कर दिया एक यूजर ने लिखा मैं अभी भी विश्वास नहीं कर सकता कि इस बेकार होस्ट ने आज सच में जैस्मीन जैसी वर्स्ट प्लेयर के लिए रोया मैं अभी भी सत्मे में हूँ वो इसे इतना पसंद क्यों करते थे क्योंकि वो सिफ मीन, नेगिटिव, अनग्रेटफुल और बेकार अनसान थी वेल बिग बॉस सीजन 14 के घर से जैस्मीन भसीन के इविक्षन के बारे में आप क्या सोचते हैं? कमेंज के जरीए हमें जरूर बताइए और ऐसे ही अपडेट्स के लिए देखते रहेए What's Up Bollywood